Hello friend, welcome to Gyaan plus. Uttar Pradesh Lok Sewa Aayog अर्थात यूपीपीएससी से एक बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है। जी हाँ, यूपीपीएससी से एक बड़ी खबर, 6970 पदों पर भर्तियाँ होने वाली है। आयोग एक बम्पर भर्ती कराने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, 6970 पदों पर भर्तियाँ होने वाली है। इस नई भर्ती के लिए विज्ञापन आपको जल्द देखने को मिल जाएगा। पूरी अपडेट किस प्रकार से रहेगी चलिए आपको दिखाते हैं, और किस कारण ये भर्ती नहीं हो पा रही थी इससे भी आपको रूबरू कराएंगे। चलिए आपको स्टार्ट करते हैं, वीडियो को दिखाते हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, योग्यता के विवाद में फंसे 6970 पदों पर भर्ती शीघ्र। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं 6970 पदों पर भर्ती शीघ्र कराने की प्रक्रिया चल रही है। आयोग यहाँ पे चर्चा कर रहा है कि किस प्रकार से भर्ती पूरी कराई जा सकती है। प्रस्तावों की स्थिति किस प्रकार से है ये भी हम अगर आपको बता दें तो ई अधियाचन पोर्टल से कुल 25 प्रस्ताव मिले हैं। जी हाँ दोस्तों, कुल 25 प्रस्ताव यहाँ पे मिले थे, जिसमें से आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ई अधियाचन पोर्टल के कुल स्वीकृत प्रस्ताव नौ नौ प्रस्तावों को स्वीकृत कर दिया गया था, जबकि 16 प्रस्तावों को वापस करेक्शन के लिए भेज दिया गया। जी हाँ दोस्तों, सुधार के लिए यहाँ पे वापस 16 प्रस्तावों को भेजा गया है, जिसमें अगर डिटेल से बात की जाए तो देख सकेंगे यहाँ पे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के योग्यता के विवाद में फंसे 6970 पदों पर भर्ती प्रक्रिया जल्द शुरू करने जा रहा है। कार्मिक विभाग ने विभागाध्यक्षों को ऐसे प्रस्ताव को संशोधित करते हुए आयोग के भेजने का निर्देश दिया है। प्रदेश में समूह ग व घ के पदों पर भर्ती का अधिकार उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के पास है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को पता होगा ग्रुप सी और ग्रुप डी के पदों पर जो यूपी में भर्तियां हो, होती हैं, यूपी प्रदेश अर्थात उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग कराता है। वहीं जो ग्रुप ए और ग्रुप बी की है वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग अर्थात यूपीपीएससी कराता है। यहाँ पे देख सकते हैं समूह क व ख के पदों पर भर्ती उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग करता है। स्नातक की समकक्षता को लेकर स्थिति साफ न होने पर जो ग्रेजुएशन लेवल भर्ती थी इसी को स्थिति साफ नहीं थी, तो इसी को लेकर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे लोक सेवा आयोग ने 6970 पदों पर भर्ती संबंधी मिले प्रस्तावों को संबंधित विभागों को वापस कर दिया था। जी हाँ, ग्रेजुएशन लेवल पर जो स्थिति थी ये साफ नहीं हो पा रही थी, इसकी योग्यता क्या होने वाली है, समकक्षता को लेकर इसकी स्थिति स्पष्ट नहीं थी, इसलिए लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी ने 6970 पदों को उन सभी विभागों को वापस कर दिया था। तो जिसमें उसके बाद यहाँ पे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में पिछले दिनों भर्ती आयोगों और बोर्ड अध्यक्षों की बैठक हुई थी। इसमें भर्ती प्रक्रिया में तेजी लाने का निर्देश दिया गया था। जी हाँ, जब सीएम योगी के साथ इन विभागाध्यक्षों की बैठक हुई तो भर्ती को लेकर बड़ी बात हुई, तो जिसमें योगी ने एक कड़ा निर्देश दिया, जिसमें बताया कि आयोग और बोर्डों को निर्देश दिया कि इन, उनके यहाँ जितने भी पदों के प्रस्ताव पहुँच चुके हैं, उनके विज्ञापन निकालते हुए आवेदन लेना शुरू कर दिया जाए। जी हाँ, आपको जल्द से जल्द देखने को मिल जाएगा। कई बड़ी भर्तियाँ आपको देखने को मिलेगी, जिसमें से ए जी टी ए जैसी भर्तियाँ भी शामिल रहेंगी। बैठक में ही समकक्षता का मामला भी उठा था। लोक सेवा आयोग ने बताया था कि स्थिति स्पष्ट न होने से कुल इक्यावन प्रस्ताव वापस किए गए, जिनमें छः हज़ार नौ सौ सत्तर हैं। कार्मिक विभाग ने स्नातक की समकक्षता तय कर दी है। विभागाध्यक्षों को निर्देश दिया गया है कि ऐसे जितने भी प्रस्ताव वापस मिले हैं उन्हें संशोधित करते हुए लोक सेवा आयोग को भेज दिया जाए। तो उम्मीद यही करते हैं जल्द से जल्द आपको एक नई और बड़ी अपडेट, पॉजिटिव अपडेट मिलेगी कि समूह जो ये लगभग सात हज़ार भर्तियां हैं ये जल्द से जल्द कराई जाएंगी। ये भर्तियां क्या-क्या होने वाले हैं अभी तो फुल डिटेल नहीं आया है। इससे संबंधित कोई नई अपडेट आती है तो हम आपके सामने एक अपडेटेड वीडियो लाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में अब इतना ही। मिलते हैं किसी नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।